प्रिय विद्यार्थियों, वंदे मातरम। भाटिया आश्रम के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। उपनयन पुस्तक के भारतीय राज्य व्यवस्था खंड और उसमें भाग छह को लेकर मैं उपस्थित हुआ हूं, जिसमें हम प्रश्न संख्या 126 से लेकर 150 पूरे करेंगे। पिछले पांच वीडियो के अंदर हम प्रश्न संख्या 1 से 125 पूरा कर चुके हैं। शुरू करते हैं हमारे आज के पहले प्रश्न और आपकी उपनयन पुस्तक के प्रश्न संख्या 126 को लेकर। 126 है कि राष्ट्रीय आपातकाल किस स्थिति में लगाया जा सकता है। तो नेशनल इमरजेंसी की बात की कि राष्ट्रीय आपातकाल किस स्थिति में लगाया जा सकता है। तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, जो संविधान का हमारा भाग 18 है और आर्टिकल 352 से 360 है, ये आर्टिकल बात करते हैं आपातकाल की। ये आपातकाल से रिलेटेड है और हम ये चर्चा कर चुके हैं कि आपातकाल जो है इमरजेंसी प्रोविजंस कॉन्स्टिट्यूशन में कहां से लिए गए हैं। ये जो गवर्नमेंट ऑफ यहां से क्या है कि आपातकालीन प्रोविजंस लिए गए हैं। और आपातकाल में मूल अधिकारों का स्थगन ये कहां से लिया गया है? ये जर्मन के वाइमर लोकतंत्र से, गणतंत्र से इसको लिया गया है। तो तीन सौ बावन से 360 के बीच तीन प्रकार के इमरजेंसीज हैं। एक इमरजेंसी है तीन सौ बावन में, तीन सौ बावन में है, जिसे क्या बोलते हैं? नेशनल इमरजेंसी बोलते हैं। नेशनल इमरजेंसी से संबोधित करते हैं, राष्ट्रीय आपातकाल। एक इमरजेंसी है 356 के अंदर, जिसे प्रेसिडेंट रूल बोलते हैं, प्रेसिडेंट रूल या राष्ट्रपति शासन बोलते हैं। एक इमरजेंसी है 360 के माध्यम से, जिसे फाइनेंशियल इमरजेंसी बोलते हैं, यानी वित्तीय आपातकाल, फाइनेंशियल इमरजेंसी यानी वित्तीय आपातकाल बोलते हैं। तो ये तीन प्रकार की इमरजेंसीज का आपातकाल का संविधान में वर्णन किया है। इसका मकसद यही है कि जब देश पर कोई संकट की स्थिति आ जाए तो उस संकट की स्थिति में क्या होता है, आपातकालीन शक्तियों का प्रयोग किया जाता है। उस दौरान क्या हो जाता है, देश का जो संघात्मक ढांचा है वो एकात्मक में तब्दील हो जाता है। तो यहां प्रश्न बात कर रहा है राष्ट्रीय आपातकाल किस स्थिति में लगाया जा सकता है, तो किसकी बात कर रहा है, ये बात कर रहा है तीन सौ बावन की। तीन सौ बावन में क्या है, नेशनल इमरजेंसी यानी राष्ट्रीय आपातकाल। तो ये तीन कंडीशन है उसमें लगाया जाता है। पहला है वॉर यानी युद्ध, दूसरा है एक्सटर्नल एग्रेशन यानी बाह्य आक्रमण, तीसरा है सशस्त्र विद्रोह यानी आर्म्ड रिबेलियन। इन तीन स्थितियों में इसको लगाया जा सकता है। ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल का वर्णन है।
यह राष्ट्रपति द्वारा केवल कैबिनेट की लिखित सिफारिश पर ही लगाया जा सकता है। थोड़ा सा मैं इस पर बैकग्राउंड पर बात करूंगा। देखिए, तीन सौ बावन अनुच्छेद को लेकर संविधान में चौवालीसवां एक संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में। अब इसका कारण क्या था? कारण यह था कि उन्नीस सौ पचहत्तर में जो इमरजेंसी लगी थी, उन्नीस सौ पचहत्तर में नाइनटीन सेवेंटी फाइव में जो आपातकाल लगा था, वो आपातकाल कौन सा था? वो आपातकाल लगा था आंतरिक गड़बड़ी को लेकर। बिल्कुल, अब आप कहेंगे या ये शब्द कहाँ है, आंतरिक गड़बड़ी तो कॉन्स्टिट्यूशन में यहां तो पढ़ा ही नहीं, ये क्या था? देखिए, मूल संविधान में जो तीन सौ बावन अनुच्छेद है उसमें ये लिखा था युद्ध, बाह्य आक्रमण और आंतरिक गड़बड़ी यानी इंटरनल डिस्टर्बेंस, इस आधार पर आपातकाल लगाया जा सकता है। तो उन्नीस सौ पचहत्तर में हमारे माननीय माननीय प्रधानमंत्री जी इंदिरा गांधी जो द्वारा जो आपातकाल लगाया गया था वो आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर लगाया था। और आंतरिक गड़बड़ी शब्द जो है कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं वेल डिफाइंड नहीं है, तो दिक्कत ये महसूस हुई, तो इस शब्द का दुरुपयोग होने की संभावना ज्यादा है। तो फोर्टी फोर्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में, तो उन्होंने इसमें क्या किया कि एक तो ये जो शब्द था आंतरिक गड़बड़ी, इसको क्या कर दिया उन्होंने, हटा दिया। ये फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लेके कौन आए थे? ये लेके आई थी जनता पार्टी की सरकार और उस समय प्रधानमंत्री थे श्री माननीय मोरारजी देसाई। तो आंतरिक गड़बड़ी को उन्होंने रिप्लेस करके क्या शब्द डाल दिया, उन्होंने शब्द इसमें डाला क्या, सशस्त्र विद्रोह। सशस्त्र विद्रोह, यह शब्द लिख दिया, सशस्त्र विद्रोह, आर्म्ड रिबेलियन, तो ताकि ये वेल डिफाइंड रहे कि किस आधार पर आपातकाल लगाया जा सकता है। दूसरा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट द्वारा एक बदलाव और किया कि उन्नीस सौ पचहत्तर में जो आपातकाल लगा था उस आपातकाल को लगाने के लिए प्रधानमंत्री जी ने किसी की आ, सिफारिश नहीं ली थी, किसी से मंत्रणा नहीं की थी, इसलिए यह तय किया गया अगर नेशनल इमरजेंसी लगानी है तो उस स्थिति में क्या किया जाना चाहिए, कैबिनेट से मंत्रणा की जानी चाहिए और कैबिनेट की लिखित सिफारिश जो है वो जरूरी होगी। ये फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट द्वारा किया गया ताकि आपातकाल को इजीली ना थोपा जा सके, लोकतंत्र के अंदर ऐसी स्थिति पैदा ना हो और नहीं होनी चाहिए जिसमें नागरिकों के अधिकारों को छीना जाए या हमारा जो संघात्मक ढांचा है वो एकात्मक में तब्दील हो। तो आपातकाल को लगाना थोड़ा सा मुश्किल इसमें फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में कर दिया गया। बात करते हैं प्रश्न संख्या हमारे एक सौ सत्ताईस, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन किन परिस्थितियों में लगाया जा सकता है? तो तीन सौ छप्पन के बारे में बोला है, तो हमने बात की थी तीन सौ छप्पन को क्या बोलते हैं, प्रेसिडेंट रूल।
ठीक है, प्रेसिडेंट रूल बोलते हैं यानी राष्ट्रपति शासन। तो राष्ट्रपति शासन किन स्थितियों में लगाया जा सकता है? तो किसी राज्य का शासन संविधान के अनुरूप न चलने या संवैधानिक तंत्र असफल हो जाने पर, यदि किसी स्टेट का संवैधानिक तंत्र असफल हो जाता है, यानी राज्य की जो सरकारें हैं वो संविधान के अनुरूप नहीं काम कर रही हैं, तो उस स्थिति के अंदर अनुच्छेद 356 के माध्यम से राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। एक तो ये बात है। और जब राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है तो वहां की राज्य सरकार स्थगित हो जाती है और राज्यपाल के माध्यम से जो राष्ट्रपति जो है राज्यपाल के माध्यम से जो वहां पर स्टेट के अंदर शासन रन करता है और राष्ट्रपति उस राज्यपाल उस स्थिति में संघ के एजेंट के रूप में काम करना शुरू कर देता है। 356 यानी प्रेसिडेंट रूल लगाने का एक तो तरीका यह है, एक तरीका और है जो 365 में दिया गया है। 365 में यह बात की गई है कि यदि राज्य सरकारें केंद्र के निर्देशों को मानने से इनकार करती है तो उस स्थिति के अंदर भी 365 के माध्यम से 356 लगाया जा सकता है। यानी राज्य सरकार ये कहे कि केंद्र के जो संवैधानिक या कानूनी निर्देश हैं उनको नहीं मानती है, सरकार की योजनाएं हैं उसको इंप्लीमेंट नहीं करती हैं, सरकार के जो एसेट्स हैं उनकी सुरक्षा नहीं कर रही है, ठीक है, उस स्थिति के अंदर क्या होता है कि 365 के माध्यम से अनुच्छेद 365 के अनुसार केंद्र द्वारा दिए गए निर्देशों की पालना में विफल रहने पर यह लगाया जा सकता है। तो 365 के माध्यम से लगता क्या है, 356 यानी प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। बात करते हैं प्रश्न संख्या 128, मंत्री परिषद यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, मंत्रियों की संख्या, लोकसभा की संख्या, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मंत्रियों की अधिकतम संख्या लोकसभा की कुल संख्या के कितने प्रतिशत हो सकती है? तो मंत्रियों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो ये एक तो बात आपको ये ध्यान रखनी है कि अधिकतम संख्या लोकसभा की कुल संख्या के कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, तो ये 15 प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। यानी मंत्रियों की टोटल संख्या कितनी होगी ये तय किया गया था कि इक्यानवेवां संविधान संशोधन हुआ 2003 के अंदर, इसके माध्यम से यह तय किया गया कि मंत्रियों की अधिकतम संख्या कितनी रहेगी, वो लोकसभा की कुल संख्या का 15 प्रतिशत से ज्यादा नहीं हो सकती है। प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अगर आपको कहीं पे एग्जाम के अंदर यह शब्द मिले कि संसद के प्रति उत्तरदायी होती है तो ये गलत है। किसके प्रति उत्तरदायी होती है? वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अनुच्छेद 75 मंत्रिपरिषद के सामूहिक उत्तरदायित्व की व्यवस्था करता है और साथ ही अनुच्छेद 75 राष्ट्रपति के प्रति व्यक्तिगत उत्तरदायित्व की व्यवस्था भी करता है।
देखिए, हम जब ये चैप्टर कर रहे थे तो हमने कल बात की थी, जो हमारी पिछली कक्षा है, कि भारत ने कौन सी व्यवस्था को अपनाया है, संसदीय व्यवस्था को। संसदीय व्यवस्था में क्या होता है, संसदीय व्यवस्था की खास बात क्या है कि संसदीय व्यवस्था में जो कार्यपालिका होती है, ठीक है, कार्यपालिका यानी मंत्रिपरिषद, प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद। कार्यपालिका जो होती है वो विधायिका से आती है, विधायिका से आती है, यानी विधायिका से ही आती है और विधायिका के प्रति ही क्या होती है, उत्तरदायी होती है। इसलिए क्या है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति, लोकसभा के प्रति, जो निम्न सदन है उसके प्रति ही उत्तरदायी होती है। ठीक है, बात करते हैं प्रश्न संख्या 130, मंत्रिपरिषद में कुल कितने प्रकार के मंत्री होते हैं? तो कितने प्रकार के मंत्री होते हैं? मूलतः तीन प्रकार के मंत्री होते हैं। तीन प्रकार के मंत्री होते हैं। एक तो होते हैं कैबिनेट मंत्री, एक होते हैं राज्य मंत्री, एक होते हैं उपमंत्री। कैबिनेट मंत्री ये मुख्य मंत्री होते हैं, जो मेन जो मिनिस्ट्री है वो संभालते कौन है? कैबिनेट मंत्री संभालते हैं। कैबिनेट मंत्री की सहायता के लिए क्या होते हैं? राज्य मंत्री होते हैं। और राज्य मंत्री के साथ साथ कुछ राज्य मंत्रियों को भी संसदीय मामलों में और सहायता देने के लिए क्या होते हैं? उपमंत्री होते हैं। ये अनुभव के आधार पर नियुक्त होते हैं। आप ये देखेंगे कि जो उपमंत्री होते हैं वो क्या हो, कौन होते हैं या राज्य मंत्री कौन होते हैं? जो नए लोग होते हैं, नए प्रतिनिधि चुनकर आते हैं, तो उनको क्या है कि शुरुआत में काम से परिचित करवाने के लिए, संसदीय प्रोसीडिंग से परिचित करवाने के लिए उनको क्या है, उपमंत्री बनाया जाता है। ठीक है, तो राज्य मंत्री बनाया जाता है। जो मुख्य प्रभार रहता है वो कैबिनेट मंत्रियों के पास ही रहता है। एक कैटेगरी और होती है, वो है स्वतंत्र प्रभार। स्वतंत्र प्रभार, ये जो मंत्री होते हैं, ये स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री, उनको कैबिनेट के मंत्री के समान ही क्या होता है, दर्जा प्राप्त होता है। इनको सेम वही दर्जा है जो कैबिनेट मंत्री को प्राप्त होता है। और कैबिनेट मंत्री को क्या दर्जा प्राप्त होता है? कैबिनेट मंत्री, जैसे मैंने बोला कि इनके पास मुख्य प्रभार किनके, इनके पास ही रहता है। ठीक है, और जो प्रधानमंत्री के साथ मीटिंग होती है, ठीक है, तो उस मीटिंग के अंदर कौन उपस्थित होते हैं? कैबिनेट मंत्री और स्वतंत्र प्रभार के मंत्री ही उपस्थित होते हैं। ठीक है, राज्य मंत्री, उपमंत्री उसमें उपस्थित नहीं होते हैं। कैबिनेट मंत्री विभाग के क्या होते हैं? अध्यक्ष होते हैं और कैबिनेट की बैठकों में भाग लेते हैं। इन सभी मंत्रियों का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, और जो सरकार का उच्चतम कार्यकारी इकाई है। ठीक है, इन सभी का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री रहता है।
बात करते हैं प्रश्न संख्या 131, कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? अभी मैंने बोला बात की कि प्रधानमंत्री जो होता है इसके अध्यक्ष होते हैं, तो कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। साथ ही मंत्रियों को मंत्रालय का आवंटन, उनकी गतिविधियों में समन्वय, त्यागपत्र देने को कहना आदि शक्तियां भी प्रधानमंत्री को प्राप्त होती हैं। ठीक है, तो कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री करते हैं। कई बार आपने यह प्रश्न आता है कि डिफरेंस क्या है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और कैबिनेट में डिफरेंस पूछा जाता है। ठीक है, थोड़ा सा हम चर्चा उस पर भी कर लेते हैं। जो मंत्री परिषद है, मंत्री परिषद वर्सेस जो मंत्रिमंडल है, कैबिनेट को क्या बोलते हैं? मंत्रिमंडल बोलते हैं। ठीक है, कैबिनेट को क्या, कैबिनेट यानी मंत्रिमंडल, इसको मंत्रिमंडल बोलते हैं। ठीक है, और मंत्री परिषद जिसको इंग्लिश में बोलते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, इनको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बोलते हैं। और मंत्रिमंडल को क्या बोलते हैं? कैबिनेट। अब इन दोनों में डिफरेंस अगर आपको पूछा जाए, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? देखिए, सबसे पहली बात कि जो संविधान में, मूल संविधान में मंत्री परिषद को क्या है, वेल मेंशन किया था। आर्टिकल 74 देखें, 75 देखें तो आपको मंत्री परिषद शब्द मिलेगा। 74 में यह बात लिखी गई है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह के लिए क्या होगी, मंत्री परिषद होगी। ठीक है, कैबिनेट का मूल संविधान में जिक्र नहीं था, मूल संविधान में कोई जिक्र नहीं था। ठीक है, इस शब्द, इस कैबिनेट का, इसको जोड़ा गया था आर्टिकल तीन सौ बावन के माध्यम से। अब भी हमने पढ़ा तीन सौ बावन के अंदर एक बात लिखी गई है कि प्रधानमंत्री जो इमरजेंसी लगाएगा, राष्ट्रीय आपातकाल लगाएगा, वो कैबिनेट की लिखित सिफारिश पर लगाएगा। यानी कैबिनेट शब्द पहली बार प्रयोग हुआ वो तीन सौ बावन में प्रयोग हुआ, और वो भी चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा। ठीक है, एक तो ये बात। दूसरा जो है कि मैंने जैसे बात की कि मंत्री परिषद क्या एक बड़ा निकाय है, ठीक है ना, ये बड़ा निकाय है, इसमें सारे मंत्री शामिल हो जाते हैं, इसमें कैबिनेट भी शामिल होते हैं, इसमें राज्य मंत्री भी शामिल होते हैं, इसमें उपमंत्री भी शामिल होते हैं, इसमें स्वतंत्र प्रभार भी शामिल होते हैं। ठीक है, ये बड़ा निकाय है। जबकि आप ये देखें कि मंत्रिमंडल है, ये छोटा निकाय है, लेकिन लेकिन वास्तविक शक्तियां किसको प्राप्त होती हैं? वास्तविक शक्तियां किसको प्राप्त होती है? वो कैबिन, कैबिनेट को ही प्राप्त होती है। वास्तविक जो है शक्तियां कैबिनेट के पास ही रहती हैं। मंत्रिमंडल तो ये कागजी शक्तियां हैं इनके पास। जैसे मैंने कहा प्रधानमंत्री के साथ कौन बैठता है? पीएम के साथ मीटिंग में, पीएम के साथ मीटिंग में कौन बैठता है? ये हमने बात की। पीएम की बैठक की अध्यक्षता, कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? पीएम करता है। तो पीएम के साथ कौन रहता है? वो कैबिनेट मंत्री रहते हैं, ठीक है ना। और मंत्री परिषद क्या है? एक बड़ा निकाय है जिसमें सारे मंत्री शामिल हो जाते हैं, ठीक है। ये दोनों में बेसिक डिफरेंस है। अगर आपसे पूछा जाए कि मंत्री मंडल और मंत्री परिषद में क्या अंतर है, तो ये एक बेसिक अंतर मैंने आपको बताया है। बात करते हैं प्रश्न संख्या 132 आपके सामने। किसी ऐसे व्यक्ति को जो संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं है मंत्री नियुक्त किया जा सकता है, लेकिन उसे कितने माह के अंदर संसद की सदस्यता ग्रहण कर लेनी चाहिए? देखो, किसी भी व्यक्ति को मंत्री नियुक्त किया जा सकता है, मंत्री क्या इवन प्रधानमंत्री भी नियुक्त किया जा सकता है, लेकिन छह माह के भीतर भीतर उसे किसी एक सदन की, या तो वो लोकसभा की या उसको राज्यसभा की, किसी एक सदन की सदस्यता लेनी होगी। यह सदस्यता निर्वाचन से अथवा नामांकन से, निर्वाचन से तो कहां होगा? लोकसभा में। नामांकन से कहां हो सकता है? राज्यसभा में, क्योंकि राज्यसभा में बारह सदस्य जो होते हैं क्या होते हैं? प्रेसिडेंट क्या करता है? प्रेसिडेंट उनको नॉमिनेट करता है, ठीक है। तो या तो निर्वाचन से या नामांकन से ली जा सकती है, अन्यथा वह मंत्री पद से हटाया दिया जाएगा, ठीक है। आपको पता है कि जब 1984 में आ, हमारे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई थी, उस समय राजीव गांधी जी को जो प्रधानमंत्री बनाया था वो इसी तरीके से बनाया था। उनको एक बार प्रधानमंत्री बनाया और बाद में उसको उनको सदन की सदस्यता दी गई थी, ठीक है। तो उनको नियुक्त किया जा सकता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है, लेकिन छह माह में उसको किसी भी सदन की सदस्यता लेनी होती है। बात करते हैं प्रश्न संख्या 133, लोकसभा द्वारा प्रधानमंत्री के विरुद्ध या मंत्री परिषद के विरुद्ध कौन सा प्रस्ताव मोशन पारित करके उन्हें पद से हटाया जा सकता है? तो नो कॉन्फिडेंस मोशन द्वारा इनको पद से हटाया जा सकता है, ठीक है। नो कॉन्फिडेंस मोशन ये केवल लोकसभा में आता है, एक ये बात, ओनली जो है ये ओनली लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है, यानी निम्न सदन में ही आता है, ठीक है। पचास सदस्य जो है इसके मोशन को प्रस्ताव के लिए चाहिए, 50 सदस्यों द्वारा लाया सकता है। जब लोकसभा अविश्वास प्रस्ताव पारित करती है तो सभी मंत्रियों, जिनमें राज्यसभा के मंत्री भी शामिल होते हैं, को त्याग पत्र देना पड़ता है। यानी नो कॉन्फिडेंस मोशन का मतलब सरकार को चलाने के लिए जितना बहुमत चाहिए है, सरकार के पास वो बहुमत नहीं है, उस स्थिति में नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है। ठीक है, तो 300 जो 50 सदस्य इसमें चाहिए उसको लाने के लिए, और केवल लोकसभा में इसको प्रस्तुत किया जा सकता है। देश में जो पहला, जो फर्स्ट नो कॉन्फिडेंस मोशन है, ये कब लाया था? ये 1963 में लेके आए थे। कौन लेके आया था? ये जेबी कृपलानी साहब लेके आए थे। जेबी कृपलानी लेके आए थे। और उस समय गवर्नमेंट किसी की थी? प्रधानमंत्री थे नेहरू जी। नेहरू जी जो है पीएम थे, और उनके विरुद्ध 1963 में जेबी कृपलानी साहब पहली बार नो कॉन्फिडेंस मोशन लेके आए थे, लेकिन क्या हुआ, ये पास नहीं हो पाया था। ठीक है ना, ये पास नहीं हुआ था, पारित नहीं हुआ था। बात करते हैं प्रश्न संख्या एक एक सौ चौंतीस, नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? ठीक है, पदेन अध्यक्ष नीति आयोग हो, National Institute for Transforming India, NITI Aayog का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, इससे पूर्व जो संस्था थी 2015 से पहले योजना आयोग, तो योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता था? वो भी प्रधानमंत्री ही होते थे। तो नीति आयोग का भी प्रधानमंत्री होता है। 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई। यह थिंक टैंक के रूप में भारत सरकार के लॉन्ग टर्म प्रारूप ड्राफ्ट तैयार करने का काम करता है। ठीक है, तो 2015 में योजना आयोग जो इससे पूर्ववर्ती संस्था थी को उसको खत्म कर दिया गया और उसकी जगह नीति आयोग को लेके आए। नीति आयोग ना तो कॉन्स्टिट्यूशनल है ना स्टैट्यूटरी है, दोनों नहीं है। इसको जो जनरल जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर होता है, सामान्य कार्यपालिका आदेश द्वारा इसकी स्था, स्थापना की गई है। यानी जब कोई किसी भी संस्था की स्थापना एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से की जाती है तो इसका मतलब है उसको अगर खत्म करना हो, समाप्त करना हो, तो उसके लिए संसद में किसी तरह का बिल लाने की जरूरत नहीं होती है। ठीक है, उसको जनरल अगर कोई नेक्स्ट गवर्नमेंट आए तो कोई नया प्रधानमंत्री आए, अगर वो चाहता है या वर्तमान प्रधानमंत्री चाहते हैं कि इस संस्था को खत्म करना है तो एक जनरल नोटिफिकेशन के माध्यम से उसको खत्म कर सकते हैं। तो एक तो ये बात इसके स्थापना को लेकर। दूसरी बात इसके बारे में बताता हूं कि योजना आयोग को जब समाप्त किया था तो ये सोच थी कि एक ये जो संस्था है वो थिंक टैंक के रूप में काम करेगी और जो बॉटम टू अप अप्रोच है, बॉटम टू अप्रोच यानी जो सहकारी संघवाद है, सहकारी संघवाद है और ग्राउंड डेमोक्रेसी है, ठीक है, उस हिसाब से क्या है कि ये काम संस्था करने का इसमें डिसीजन लिया गया ताकि नीचे से क्या है कि जो डिमांड है, आवश्यकताएं हैं, उसको पूरी की जा सके। बात करते हैं प्रश्न संख्या 135, किन किस परिस्थिति में मंत्री परिषद अतिशीघ्र विघटित हो जाती है? तो किस परिस्थिति में मंत्री मंत्री परिषद विघटित हो जाती है? जब प्रधानमंत्री की मृत्यु की दशा में ऐसा हो सकता है। प्रधानमंत्री की मृत्यु की दशा में हो सकता है या प्रधानमंत्री अगर रिजाइन भी कर दे, अगर प्रधानमंत्री त्याग पत्र देते हैं उस स्थिति में भी क्या है कि वो तुरंत ही, क्योंकि प्रधानमंत्री क्या है, प्रधानमंत्री वो केंद्र बिंदु है जिसके चारों ओर जो है मंत्री परिषद घूमती है। प्रधानमंत्री जैसे ही त्याग पत्र देता है वो खेल वहीं खत्म हो जाता है, यानी मंत्री परिषद सब मंत्री वो चाहे वो राज्यसभा का है लोकसभा का है, सभी को अपना त्याग पत्र देना पड़ता है, वो समाप्त हो जाती है। प्रधानमंत्री त्याग पत्र देने या उसकी मृत्यु की दशा में अन्य कोई भी कार्य नहीं कर सकते क्योंकि मंत्री परिषद स्वतः विघटित हो जाती है। इसलिए रैमजे मेयर क्या बोलते हैं, रैमजे मेयर बोलते हैं प्रधानमंत्री क्या है, अपनी नौका का मल्लाह है, नौका का मल्लाह है। रैमजे मेयर प्रधानमंत्री के बारे में बोलते हैं कि वो जो राज्य की नौका है, राज्य का जो जहाज है, उसका मल्लाह है। और मुनरो बोलते हैं इनके बारे में, प्रधानमंत्री जो है राज्य की नौका का क्या है, कप्तान है, इसलिए बोलते हैं इसको नौका का कप्तान बोलते हैं मुनरो। और रैमजे मेयर बोलते हैं राज्य की नौका का या राज्य की जहाज का जो मल्लाह है वो प्रधानमंत्री होता है। बात करते हैं प्रश्न संख्या 136, भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो ये होते हैं अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, भारत के महान्यायवादी। आर्टिकल 76 भारत के महान्यायवादी का वर्णन है। यह वह देश का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है। देश का प्रथम विधि अधिकारी या सर्वोच्च कानून अधिकारी कौन होता है? वो भारत के महान्यायवादी होते हैं। ठीक है, आर्टिकल 76 में कॉन्स्टिट्यूशनल पद है भारत का महान्यायवादी। इसका कार्य क्या रहता है? इसका कार्य रहता है जो सरकार है उनको विधिक सलाह देना, कानूनी सलाह देना उसका कार्य रहता है। नियुक्ति प्रेसिडेंट द्वारा की जाती है। कार्यकाल कोई फिक्स नहीं होता, प्रेसिडेंट के प्रसाद पर्यंत रहते हैं, प्रेसिडेंट जब चाहे उनको हटा सकता है। ठीक है, बात करते हैं प्रश्न संख्या 137, ऐसे पद का नाम बताइए जो न तो संसद का सदस्य होता है न ही मंत्रिपरिषद का सदस्य होता है, फिर भी वह किसी सदन में या उनकी समितियों में बोल सकता है। तो ऐसे एक ही व्यक्ति हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। हमने शुरुआत में बात की कि जो संघ की कार्यपालिका है, संघ की कार्यपालिका, उसके अंदर कौन शामिल होता है? उसमें भारत के प्रेसिडेंट शामिल होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट जो है वो शामिल होते हैं, पीएम शामिल होते हैं, प्लस उनकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर शामिल होते हैं और उसके साथ ही अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया शामिल होते हैं। तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया संसद के किसी भी सदन में बैठ सकते हैं, बोल सकते हैं, लेकिन वोट कास्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वोट इसलिए नहीं कास्ट कर सकते क्योंकि वो संसद के सदस्य नहीं है, ठीक है, इसलिए वोट नहीं दे सकते, बाकी सारी गतिविधियों में भाग ले सकते हैं, बोल सकते हैं। हालांकि उसे मत देने का अधिकार नहीं होता है, उसे एक संसद सदस्य की तरह सभी भत्ता व विशेष अधिकार मिलते हैं। प्रश्न संख्या 138, भारत का महान्यायवादी किन न्यायालयों में सुनवाई कर सकता है? तो भारत के राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले सभी न्यायालयों में सुनवाई कर सकता है। जैसे मैंने बोला ये विधि सलाहकार है, कानूनी सलाहकार है और विधिक रिप्रेजेंटेटिव है, कानूनी प्रतिनिधित्व करता है। किसका? सरकार का, केंद्र सरकार का जो रिप्रेजेंटेशन है, चाहे किसी भी न्यायालय में हो भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर, वो करने का काम कौन करेगा? वो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया करता है। वह भारत सरकार से, से संबंधित मामलों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में भारत की ओर से पेश होता है। भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? अभी मैंने बोला कि नियुक्ति प्रेसिडेंट करते हैं, हटाता भी कौन है? प्रेसिडेंट हटाता है, हटाता है। कोई फिक्स टेन्योर नहीं है, कार्यकाल नहीं है, इनको राष्ट्रपति के प्रासाद पर्यंत ये रहते हैं। बात करते हैं प्रश्न संख्या 140, महान्यायवादी बनने के लिए कौन सी अर्हताएं होनी चाहिए? जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश बनने के लिए होती है वो सभी अर्हताएं, क्वालिफिकेशन महान्यायवादी बनने के लिए चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश बनने के लिए क्या अर्हताएं होनी चाहिए? जैसे पहला क्या होना चाहिए, वो सिटीजन ऑफ इंडिया हो, भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरा, 5 वर्ष तक किसी हाई कोर्ट में क्या है, जज रहा हो, या फिर 10 वर्ष तक किसी हाई कोर्ट में क्या की हो, वकालत की हो, या फिर क्या हो, प्रेसिडेंट की नजर में, राष्ट्रपति की नजर में, नजर में क्या होना चाहिए, प्रतिष्ठित न्यायविद होना चाहिए। ये जो योग्यताएं हैं सुप्रीम कोर्ट के जज को बनने को लेकर है, वो सभी योग्यताएं क्या है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया बनने को लेकर भी है। संविधान में महान्यायवादी का वेतन भी तय नहीं किया गया है, उसे राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित जितना भी पारिश्रमिक होता है वो मिलता है। प्रश्न संख्या 141, भारत की समस्त वित्तीय प्रणाली संघ और राज्य स्तर का नियंत्रण कौन करता है? तो अब आ गया है आर्टिकल 148 से लेकर 151, जो संविधान का भाग 5 है और 5 समाप्त होता है 148 से 151 के बीच में, 151 के बीच में उसके बाद चैप्टर 6 शुरू हो जाता है संविधान का, जो संबंधित है स्टेट से। तो 148 से 151 में किस संस्था का वर्णन है? यह है कैग का, अटॉर्नी जनरल Comptroller and auditor general of India, Bharat का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। अनुच्छेद 148 से 151 तक नियंत्रक और महालेखा परीक्षक संबंधी प्रावधानों का वर्णन है। इसकी नियुक्ति कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है। प्रश्न संख्या 142, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक को किस रीति से हटाया जा सकता है? तो उसी रीति से और उन्हीं आधारों पर हटाया जाएगा जिस रीति या आधारों पर किसको हटाया जाता है? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है। ठीक है, जो रिमूवल ऑफ जजेस है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने के जो प्रक्रिया है उसी प्रक्रिया से इसको भी हटाते हैं। अपने पद पर रहने के पश्चात वह भारत सरकार या राज्य सरकार के अधीन किसी पद का पात्र नहीं होता है। ठीक है, बात करते हैं प्रश्न संख्या अब आगे 143 पर, और 143 से शुरू कहां से हो रहा है, ये चैप्टर का नाम है। हमने संघ की कार्यपालिका को कर लिया है, अब हम 143 से पढ़ेंगे संघीय व्यवस्थापिका, यानी यूनियन जो लेजिस्लेचर है, लेजिस्लेचर यानी जो कानून निर्माण करने की इकाई है, और कानून निर्माण कहाँ होता है? संसद में होता है। तो अब संसद को हम पढ़ेंगे। बात करते हैं प्रश्न संख्या 143, भारत की संसद के कितने अंग होते हैं? तो संसद के कितने अंग होते हैं, संसद किन किन अंगों से मिलकर बनी होती है? तो इसके तीन अंग हैं। जो निम्न सदन है जनता का सदन है जिसे लोकसभा संबोधित करते हैं, जो उच्च सदन है राज्यों का सदन है जिसे राज्यसभा संबोधित करते हैं, और इन दोनों सदनों से कोई कानून बिल पास होकर जब लास्ट में किसके पास जाता है, राष्ट्रपति के पास जाता है, राष्ट्रपति उस पर अंतिम हस्ताक्षर करते हैं, वो बिल अधिनियम बनता है। तो ये तीन अंग हो गए, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। ठीक है, बात करते हैं प्रश्न संख्या 144, संसद के उच्च व निम्न सदन को क्या कहा जा सकता है? अभी बोला कि उच्च सदन जो राज्यसभा है, निम्न सदन लोकसभा है। राज्यसभा में राज्य व संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि होते हैं, यानी स्टेट भी हो, स्टेट और यूटी के, यूनियन टेरिटरी के प्रतिनिधि होते हैं, जबकि लोकसभा संपूर्ण रूप से भारत के लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। ठीक है, बात करते हैं प्रश्न संख्या 145, लोकसभा व राज्यसभा में किन किन का प्रतिनिधित्व होता है? क्योंकि लोकसभा किसका सदन है? जनता का सदन है, तो जनता का प्रतिनिधित्व होता है। राज्यसभा राज्यों का सदन है, और भारत के जो यूटीज हैं, संघ शासित प्रदेश हैं और राज्य हैं, उनका प्रतिनिधित्व होता है। लोकसभा में प्रतिनिधि डायरेक्ट इलेक्ट होते हैं, प्रत्यक्ष चुनाव होता है, जो first past the post system है। हमारी जो दूसरी वीडियो में हमने बात की थी first past the post system क्या होता है, और दूसरा जो व्यवस्था है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, जिससे राज्यसभा में प्रतिनिधि जो है इनडायरेक्ट रूप से आते हैं, वो दूसरे व्यवस्था है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन यानी आनुपातिक प्रतिनिधित्व, उसमें भी सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम ठीक है, इससे चुनकर आते हैं राज्यसभा के सदस्य। ठीक है, राज्यसभा के सदस्य भी आते हैं, राष्ट्रपति इससे चुन, चुनते हैं, उपराष्ट्रपति चुनते हैं, विधान परिषद के सदस्य भी इससे इसी पद्धति से चुने जाते हैं। डायरेक्ट इलेक्शन जो होता है, जनता जो वोट देती है वो होता है, उसके माध्यम से किसको चुना जाता है, लोकसभा के सदस्यों को। प्रश्न संख्या 146, राज्यसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो मैक्सिमम होते हैं 250 सदस्य। 238 सदस्य प्रावधान किया गया है राज्यों से और 12 संघ राज्य, राज्य और संघ राज्य प्रतिनिधित्व होते हैं। ठीक है, तो 238 जो है वो स्टेट और यूटी से आते हैं और जो 12 सदस्य हैं उसके बारे में प्रावधान किया गया है, वो राष्ट्रपति द्वारा प्रेसिडेंट उनको क्या करेगा, नॉमिनेट करेगा। ठीक है, उनको नॉमिनेट किया जाता है। राज्यसभा में भरे जाने वाले स्थानों का आवंटन चौथी अनुसूची में अंतर्विष्ट उपबंधों के अनुसार होगा। ठीक है, तो हमारा जो जो फोर्थ चौथी अनुसूची है, फोर्थ शेड्यूल है, उस वो किसकी बात करते हैं, वो राज्यसभा की सीटों को भरने की बात करता है। बात करते हैं प्रश्न संख्या 147, राष्ट्रपति द्वारा नामित 12 व्यक्तियों को किन क्षेत्रों का विशेष ज्ञान और प्रैक्टिकल व्यवहारिक अनुभव होना चाहिए? तो साहित्य, कला, विज्ञान, सामाजिक सेवा और साथ में लिखा है ऐसे ही अन्य, ऐसे ही अन्य। ठीक है, क्योंकि आप देखो जो सचिन तेंदुलकर हैं वो राज्यसभा के सदस्य हैं, तो तेंदुलकर साहब इस तरह रहे क्योंकि वो ना तो साहित्य से है, ना कला से है, ना विज्ञान से, ना सामाजिक सेवा से। तो ये जो लाइन लिखी गई है इसमें एक ऐसे ही अन्य उनके थ्रू आए हैं सचिन तेंदुलकर। ठीक है, ऐसे व्यक्तियों को नामांकित करने के पीछे उद्देश्य है कि प्रतिष्ठित व्यक्ति बिना चुनाव के राज्यसभा में जा सके। हालांकि इन क्षेत्रों में जो उनका अनुभव है वो सदन को मिलना चाहिए, इसलिए 12 सदस्यों को नॉमिनेट करने का अधिकार राष्ट्रपति को दिया गया है। बात करते हैं प्रश्न संख्या 148, राज्यसभा के प्रतिनिधियों को चुनने के लिए राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा किस चुनाव पद्धति का प्रयोग किया जाता है? अभी हमने बात की जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, आनुपातिक प्रतिनिधित्व, उसमें भी single transferable voting system. Rajya Sabha के लिए सीटों का बंटवारा उनकी जनसंख्या के आधार पर किया जाता है। जैसे राजस्थान में कितनी सीटें हैं, 10, इसलिए राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या अलग अलग होती है। बात करते हैं प्रश्न संख्या एक सौ उनचास, एक और कि भारत के अंदर ये जनसंख्या के आधार पर बंटवारा किया गया है, लेकिन आप यूएसए में देखें तो वहां का अमेरिका में जो उच्च सदन है जिसको क्या बोलते हैं, सीनेट बोलते हैं। ठीक है, वहां की संसद को कांग्रेस बोलते हैं और कांग्रेस के दो सदन हैं, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो निम्न सदन है और दूसरा उच्च सदन है जिसको सीनेट संबोधित किया जाता है। तो वहां सीनेट में यह प्रावधान है कि प्रत्येक कॉन्स्टिट्यूएंसी से, प्रत्येक राज्य से दो सदस्य आते हैं, यानी वहां 50 स्टेट है तो 100 सदस्य जो है वहां से चुनकर आते हैं। लेकिन भारत में क्या है, ये जनसंख्या के आधार पर है, इसलिए आपको अलग अलग देखने को मिलेगा। किसी जैसे राजस्थान में 10 है, किसी स्टेट में यूपी में आपको ज्यादा मिलेंगे, या नॉर्थ ईस्ट में आपको एक सदस्य मिलेगा। तो इस तरह क्या है कि अंतर पाया जाता है। एक सौ उनचास सेकंड लास्ट क्वेश्चन आज का, लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो पांच सौ बावन ये संख्या रखी गई है, जिसमें से राज्यों के प्रतिनिधि कितने होंगे? पांच सौ तीस एवं संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि होते हैं बीस, और दो सदस्य जो है एंग्लो इंडियन का प्रावधान था, पूर्व में प्रावधान था, लेकिन एक सौ चारवां संविधान संशोधन किया दो हज़ार उन्नीस में, उसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं रखा गया। तो उसमें यह था कि जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, इनका रिजर्वेशन, पॉलिटिकल जो रिजर्वेशन है उसको दस साल के लिए आगे बढ़ाया गया, लेकिन उसमें कहीं पर एंग्लो इंडियन की बात ही नहीं की। तो इसका सीधा सा मतलब है कि एंग्लो इंडियन को मिलने वाला रिजर्वेशन अब समाप्त कर दिया गया है। ठीक है, दो आंग्ल भारतीय सदस्यों को मनोनीत करने की व्यवस्था अब क्या हो गई, समाप्त हो गई है। एक सौ पचास लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन राज्य की जनता द्वारा किस आधार पर किया जाता है? तो अभी हमने बात की जो डायरेक्ट इलेक्शन होता है वयस्क मताधिकार के आधार पर, जो भी व्यक्ति अठारह वर्ष का है और रजिस्टर्ड वोटर है, ठीक है, रजिस्टर्ड वोटर है तो वो वोट कास्ट कर सकते हैं। अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस के अनुसार लोकसभा व राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन क्या होंगे, डायरेक्ट वयस्क मताधिकार के आधार पर होते हैं। तो ये प्रश्न एक सौ पचास प्रश्नों को हमने पूरा कर लिया है और जो हमारा सातवां वीडियो होगा तो एक सौ इक्यावन से एक सौ पिचहत्तर प्रश्नों को देखेंगे। कक्षा को विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।